नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में निवेश की अपार संभावनाएं, CM Hemant. Jharkhand CM Hemant Soren ने राज्य में निवेशकों को आमंत्रित करने के लिए इमर्जिंग झारखंड के दो दिवसीय कार्यक्रम में नई दिल्ली गए थे। इस दौरान कई उद्योगपतियों से मुलाकात हुई। राज्य में उद्योग स्थापित करने के लिए कई उद्योगपतियों ने राज्य सरकार के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर भी किए। बता दें, सीएम Hemant Soren ने पीटीआई भाषा को दिए इंटरव्यू में कहा कि झारखंड में निवेश की अपार संभावनाएं हैं। राज्य भविष्य की सोच के साथ आगे बढ़ रहा है। राज्य सरकार ने अगले पंद्रह साल की रूपरेखा बनाई है, जिससे निवेशकों के पास पर्याप्त अवसर रहेंगे। उन्होंने पिछली सरकार पर निशाना साधते हुए भी कहा कि तत्कालीन राज्य का नेतृत्व खान और खनिज से आगे नहीं सोचता था, लेकिन अब स्थिति बदली है। अब राज्य के विकास पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। इच्छुक गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को ही वैक्सीन। धनबाद जिले में टीकाकरण से अब गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी जोड़ा जाएगा। बता दें, मुख्यालय रांची के निर्देश के बाद धनबाद सहित राज्य के तमाम जिलों में इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। हालांकि टीकाकरण की इच्छुक गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को ही टीका लगाया जाएगा। जो महिलाएं इच्छुक नहीं होंगी उन्हें जबरन टीका नहीं लगाया जाएगा। हालांकि लाभुकों को प्रेरित किया जाएगा कि टीका से किसी भी प्रकार का साइड इफेक्ट नहीं है। बोकारो में भर्ती मेला। और प्रादेशिक नियोजनालय बोकारो की ओर से बेरोजगार युवाओं को विभिन्न कंपनियों में रोजगार का अवसर उपलब्ध कराने की दिशा में काम किया जा रहा है। इस कड़ी में विभाग की ओर से औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान चास परिसर में तीन सितंबर को भर्ती कैंप लगाया जाएगा। झारखंड के पचास हजार युवा मुख्यमंत्री को भेजेंगे आवेदन। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के नियुक्ति नियमावली में संशोधन व हिंदी को चयनित क्षेत्रीय या जनजातीय भाषा श्रेणी में शामिल करने की मांग को लेकर पलामू के युवाओं ने व्यापक स्तर पर आंदोलन छेड़ दिया है। बता दें, सामाजिक कार्यकर्ता सन्नी शुक्ला व उनकी टीम ने एक नागरिक एक आवेदन अभियान की शुरुआत की है। इसके तहत पचास हजार विद्यार्थी व अभिभावकों के लिखित आवेदन पत्र को मुख्यमंत्री को भेजने का लक्ष्य है। बता दें, पलामू के शिक्षाविद राहुल चतुर्वेदी ने कहा कि सरकार ने जितनी भी भाषाओं को जेएसएससी से क्षेत्रीय श्रेणी में शामिल किया है, पलामू प्रमंडल के विद्यार्थी उनमें से किसी भी भाषा की पढ़ाई नहीं करते हैं। टाटा स्टील अप्रेंटिस भर्ती 10 सितंबर को होगी। टाटा स्टील ट्रेड अप्रेंटिसशिप की लिखित परीक्षा 10 सितंबर को आयोजित करेगी। परीक्षा ऑनलाइन होगी। आवेदक अपने घर या वांछित स्थान से लैपटॉप, डेस्कटॉप या स्मार्टफोन पर परीक्षा दे सकेंगे। बता दें, परीक्षार्थियों को परीक्षा की ऑनलाइन प्रक्रिया से परिचित कराने के लिए विस्तृत प्रक्रिया के साथ 31 अगस्त को सभी उम्मीदवारों की ईमेल आईडी पर एक डेमो टेस्ट लिंक भेजा जाएगा।
अभ्यर्थियों को सलाह दी गई है कि वे प्रक्रिया को ध्यान से पढ़ें और डेमो टेस्ट दें ताकि उन्हें अंतिम परीक्षा सुचारू रूप से देने में कोई परेशानी न हो। झारखंड में पंद्रह साल के बाद प्रमोशन पाएंगे प्राइमरी स्कूल के शिक्षक। झारखंड के प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों को पंद्रह साल बाद प्रोन्नति मिल सकेगी। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। विभाग ने शिक्षकों की प्रोन्नति को लेकर कमेटी का भी गठन किया है, जो शिक्षकों को इसका लाभ दिलाएगी। बता दें, प्राथमिक व मध्य विद्यालयों के शिक्षकों को एक से आठ ग्रेड तक प्रोन्नति मिल सकेगी। मैट्रिक इंटर के सप्लीमेंट्री परीक्षा का शेड्यूल जारी। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने मैट्रिक और इंटर की पूरक, संपूरक, विशेष परीक्षा की तारीख की घोषणा कर दी है। इसके तहत मैट्रिक की परीक्षा सात और आठ सितंबर 2021 को और इंटर की परीक्षा नौ से ग्यारह सितंबर 2021 तक होगी। बता दें, परीक्षा कक्षा नौ व ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा की तर्ज पर ली जाएगी। साहेबगंज में मनरेगा के 2.87 करोड़ की गड़बड़ी। साहेबगंज जिले में मनरेगा में 2.87 करोड़ रुपए गड़बड़ी का मामला सामने आया है। बता दें, वित्तीय वर्ष सत्रह अठारह, अठारह उन्नीस और उन्नीस बीस के सोशल ऑडिट टीम की जांच में गड़बड़ी सामने आया है। सोशल ऑडिट टीम द्वारा सोशल ऑडिट करके एमआईएस अपलोड करके केंद्र सरकार को भेज दिया, जिसमें तीन साल में कितनी रिकवरी हुई, कितना फाइन हुआ और कितना रिकवरी जिले में दिया। मनरेगा कार्यों में डोभा, बकरी सेट, कुआं आदि में गड़बड़ी हुआ है। शिक्षकों को ऑफलाइन कक्षाएं लेने के लिए अब पहली डोज अनिवार्य। शिक्षकों को ऑफलाइन कक्षाएं लेने के लिए अब कोरोना का कम से कम पहली डोज का टीका लेना अनिवार्य होगा। बता दें, झारखंड गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने अपने पूर्व के आदेश में संशोधित किया है। पहले शिक्षकों को ऑफलाइन कक्षाएं लेने के लिए दोनों डोज का टीका लेना अनिवार्य किया गया था। गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने इकतीस जुलाई को जारी अपने आदेश में संशोधन किया है। इसके तहत स्कूलों में ऑफलाइन कक्षाएं लेने के लिए शिक्षकों को कम से कम पहली डोज का टीका लेना अनिवार्य होगा। झारखंड में तेरह नए केस मिले हैं, जो रांची से सात, पूर्वी सिंहभूम से दो, धनबाद से तीन, साहेबगंज से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ चौवालीस है। भारत में तैंतालीस हज़ार तीन सौ सड़सठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख सत्तर हज़ार चार सौ छब्बीस है। पलामू में पुलिस टीएसपीसी के बीच मुठभेड़। पलामू जिले के मनातू थाना क्षेत्र के नागद जंगलों में रविवार को नक्सली संगठन टीएसपीसी व पुलिस के बीच मुठभेड़ हुई। हालांकि नक्सली बच निकल कर भागने में सफल रहे। बता दें, चलाए गए तलाशी अभियान में सुरक्षा बलों ने नक्सलियों द्वारा चलाए जा रहे एक मिनी गन फैक्ट्री को ध्वस्त कर दिया।
यहां से एक देसी राइफल, दो देसी बंदूक, एक लेंथ मशीन, कई अर्धनिर्मित हथियार व पिट्ठू भी बरामद किए गए हैं। पुलिस अधीक्षक चंदन कुमार सिन्हा ने मुठभेड़ की पुष्टि की है। झारखंड के कई जिला जजों का तबादला। झारखंड के कई न्यायिक अधिकारियों का तबादला किया गया है। कुछ की सेवा राज्य सरकार से वापस लेकर उन्हें पदस्थापित किया गया है, जबकि कई जिला जजों को प्रधान जिला जज में प्रोन्नति दी गई है। कुछ न्यायिक अधिकारियों को मुख्य न्यायिक दंडाधिकारियों के अधिकार दिए गए हैं। इस संबंध में झारखंड हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल अंबुजनाथ ने अधिसूचना जारी कर दी है। अधिसूचना के अनुसार रांची फैमिली कोर्ट के प्रधान जज पीयूष कुमार को दुमका के प्रधान जिला जज के पद पर तबादला किया गया है। रांची में दुर्गा पूजा की तैयारी प्रारंभ। पश्चिम बंगाल की तरह ही झारखंड में भी दुर्गा पूजा का त्यौहार पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। बता दें, इस वर्ष दुर्गा पूजा महोत्सव 11 अक्टूबर से प्रारंभ होकर 15 अक्टूबर तक चलेगा। बता दें, रांची शहर के अलग अलग इलाकों में मूर्तिकारों ने प्रतिमाओं के निर्माण का कार्य प्रारंभ कर दिया है। बताया जा रहा है कि कोरोना काल होने के कारण पिछले वर्ष अधिकांश सार्वजनिक दुर्गा पूजा समिति की तरह प्रतिमा स्थापित नहीं की गई थी। मूर्तिकारों को उम्मीद है कि इस बार हालात बदले हुए हैं। राज्यपाल ने टेबल टेनिस खिलाड़ी भाविनी पटेल को रजत पर दी बधाई। टोक्यो पैरालंपिक में टेबल टेनिस खिलाड़ी भाविनी पटेल को रजत जीतने पर झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस ने बधाई दी है। झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस ने ट्वीट कर लिखा, देश की बेटी टेबल टेनिस सिंगल प्रतियोगिता में रजत पदक हासिल करने हेतु अनेकानेक बधाई व शुभकामनाएं। रामगढ़ के बरकाखाना जंक्शन पर सेना के जवान आपस में भिड़े। रामगढ़ के बरकाखाना जंक्शन पर रविवार की देर शाम उस समय अफरा तफरी मच गई जब ट्रेन पकड़ने आए सेना के जवान आपस में भिड़ गए। बता दें, देखते ही देखते सेना के एक जवान ने चाकू निकालकर अपने दो साथियों पर ताबड़तोड़ हमला कर दिए। हमले में सुखसागर सिंह व यादवेंद्र सिंह गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। साथ ही बीच बचाव कर रहे एक और जवान चाकू के हमले से आंशिक रूप से घायल हो गया है। हजारीबाग में मतांतरण के खिलाफ आंदोलन का शंखनाद। पिछले दिनों हजारीबाग में हुए करीब 200 लोगों के मतांतरण के विरोध में लोग गोलबंद होने लगे हैं। बता दें, मुखर होकर आंदोलन का शंखनाद किया गया है ताकि मिशनरी आगे ऐसी हिमाकत नहीं करे। साथ ही उन लोगों के बीच लोग लगातार जा रहे हैं जिन्होंने मतांतरण किया है, उन्हें समझाने का असर है कि अब लोग घर वापसी कर रहे हैं।
बोकारो हजारीबाग गिरिडीह में कांग्रेस झामुमो कार्यकर्ता बीजेपी में शामिल। बोकारो, हजारीबाग और गिरिडीह से आए विभिन्न दलों के दर्जनों कार्यकर्ताओं ने रविवार को भाजपा का दामन थामा। बता दें, भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी और अनुसूचित जनजाति मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष समीर उरांव ने रांची स्थित झारखंड प्रदेश मुख्यालय में आयोजित एक कार्यक्रम में विभिन्न दलों से जुड़े जनजातीय समाज के लोगों को पार्टी की सदस्यता ग्रहण कराई है। अर्जुन मुंडा तीन व चार को खूंटी। खूंटी के सांसद सह केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा तीन व चार सितंबर को अपने निर्वाचन क्षेत्र खूंटी में रहेंगे। इस दौरान वे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत निःशुल्क राशन वितरण का शुभारंभ करेंगे। दिशा की बैठक में शामिल होंगे व कार्यकर्ताओं के साथ बैठक करेंगे। इस संबंध में जिला सांसद प्रतिनिधि मनोज कुमार ने बताया कि तीन सितंबर को रनिया प्रखंड में शाम साढ़े चार बजे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना का शुभारंभ राशन वितरण डीलर बागू साहू की दुकान पर करेंगे। अप्रशिक्षित पारा शिक्षक। झारखंड राज्य प्रशिक्षित पारा शिक्षक संघ जिला कमेटी की बैठक रविवार को बिशुनपुर हाई स्कूल में हुई। अध्यक्षता राज्य कमेटी सदस्य जयराज भारद्वाज ने की। यहाँ विकास कुमार चौधरी ने कहा कि सात अगस्त को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की अध्यक्षता में बिहार मॉडल पर प्रशिक्षित पारा शिक्षक संघ ने अपनी सहमति दी, किंतु बिहार मॉडल पर प्रस्तावित नियमावली में प्रशिक्षित और अप्रशिक्षित पारा शिक्षकों के हितों की अनदेखी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। प्रस्तावित नियमावली में अप्रशिक्षित पारा शिक्षकों को भी अनिवार्य रूप से शामिल करना होगा। झारखंड में तेरह साल की नाबालिग से गैंगरेप। झारखंड के रांची जिले के मांडर थाना क्षेत्र में एक तेरह वर्ष की नाबालिग के साथ सात युवकों ने गैंगरेप किया। इस मामले में पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। ये सभी आरोपी नाबालिग है। बताया जाता है कि नाबालिग किशोर के दोस्त ने उसे मिलने के लिए जंगल के समीप बुलाया था और इस दौरान अन्य छह लड़कों के साथ नाबालिग के दोस्त ने उनके साथ सामूहिक दुष्कर्म किया। पुलिस अन्य आरोपियों की तलाश कर रही है। धन्यवाद।